इस गर्मी में झटपट से बनने वाली अगर कोई रेसिपी है तो ये पनीर की सब्ज़ी है, जो बहुत ही जल्दी बन जाती है और बच्चे और घर के बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी आती है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। Welcome to my channel, मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की पनीर की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, जितना हो सके शेयर ज़रूर करें। साथ ही पेज को अभी तक फॉलो नहीं किया तो फॉलो ज़रूर कर लीजिए। साथ ही मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप इस वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बड़ा बर्तन ले लेंगे। मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है। अब इसमें हम डालेंगे दो कड़छी, छोटी कड़छी भर के तेल, और इसी के साथ इसमें बटर भी डालेंगे। ये सब्ज़ी बटर और तेल दोनों मिक्स करके बनाएंगे। और जब भी आप बटर और तेल यूज़ करते हैं ना, तो सबसे पहले तेल डालिएगा बर्तन में, फिर उसके बाद बटर डालिएगा। आप डायरेक्ट बटर डालेंगे तो बटर क्या होगा ना, एक बार में जल के उड़ जाएगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा तेल डालने के बाद फिर उसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच बटर। जब तेल और बटर थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे जीरा। तो मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच के करीब जीरा लिया है। जीरा चटक जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन। यहाँ पर अदरक और लहसुन काट के ही लीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और कभी-कभी क्या होता है ना, बहुत सारे लोगों को अदरक और लहसुन का जो फ्लेवर है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पसंद होता है, तो वो पीस के डाले। अगर जिन्हें थोड़ा कम पसंद हो तो इस तरीके से काट के डाले। तो मैंने यहाँ पर ले लिया एक छोटी चम्मच भर के अदरक, आधी छोटी चम्मच लहसुन और दो हरी मिर्ची काट के ले लिया है। अब इसी के साथ इसमें हम प्याज डाल देंगे। तो मैंने दो बड़े साइज़ का प्याज चॉप कर लिया है और प्याज डालने के बाद इसे हमें भून लेना है ताकि प्याज का एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो सूख जाए। प्याज को ओवर कुक नहीं करना है, यहाँ पर प्याज को आपको हल्का ही कुक कर लेना है। जिस तरीके से आपको दिख रहा है ना, बस इतना ही आपको भूनना है, इसे ज़्यादा मत भूनिएगा। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और गाजर। तो मैंने एक छोटा सा गाजर लिया है और आधा शिमला मिर्च लिया है। इसे डाल के हम थोड़ी देर भून लेंगे। अब इसी के साथ इसमें सूखे मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो छोटी चम्मच भर के लाल मिर्ची पाउडर लिया है और दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें हम डाल देंगे टमाटर। इसमें टमाटर ढेर सारा डालिएगा और इसे पेस्ट करके मत डालिएगा, इस तरीके से एकदम जो चॉप करके डालिएगा या फिर आप इसे काट के डाल सकते हैं। मैंने चॉपर में इसे चॉप कर लिया है, आप चाहें तो रफली चाकू से काट के भी डाल सकते हैं। अब इसे डालने के बाद हमें इसे पकाना है, तो उससे पहले इसमें थोड़ा सा हम स्वीट कॉर्न डालेंगे। और देखिए स्वीट कॉर्न टोटली ऑप्शनल है, स्वीट कॉर्न और शिमला मिर्च गाजर टोटली ऑप्शनल है। अगर आपको पसंद है तो डालिए वेजिटेबल, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच स्वीट कॉर्न ले लिया है। बच्चों को काफ़ी अच्छा लगता है स्वीट कॉर्न, तो मैंने थोड़ा सा इसमें स्वीट कॉर्न ऐड कर दिया है। अब इसे हम ढक के पकने देंगे।
थोड़ी देर के लिए, दो से तीन मिनट के लिए, ताकि स्वीट कॉर्न और जो टमाटर है सॉफ्ट हो जाए, मसाले भी भून जाए। दो मिनट हो गए हैं, मसाले हमारे अच्छी तरीके से भून गए हैं और देखिए इसमें साइड में से तेल भी निकलने लगा है। अब यहाँ पर हम दो चीज़ें और ऐड करेंगे, वो है नमक और साथ में हम डालेंगे इसमें पाव भाजी मसाला। नमक अपने स्वाद अनुसार ऐड कीजिएगा। मैं यहाँ पे थोड़ा सा पाव भाजी मसाला ऐड कर रही हूँ। अगर आप पाव भाजी मसाला नहीं डालना चाहते, अगर आप पाव भाजी मसाला नहीं ऐड करना चाहते तो उसकी जगह गरम मसाला ले लीजिए और पाव भाजी मसाला डालेंगे तो सभी को पसंद आएगा, खासकर बच्चों को ना पाव भाजी फ्लेवर बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो यहाँ पर टोटली ऑप्शनल है, आपको जो मसाले पसंद हो ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे पनीर। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है ढाई सौ ग्राम पनीर। पनीर को हम इस तरीके से हाथों से मैश करके डालेंगे। आप चाहें तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हाथों से इस तरीके से तोड़ के डालेंगे तो जब हम खाएंगे सब्जी तो मुँह में छोटे-छोटे पनीर के बाइट्स आएंगे। अगर कद्दूकस करके डालेंगे तो क्या होगा, वो पूरी मसालों के साथ घुल जाएगा। तो यहाँ पर जैसा आपको पसंद उस तरीके से इसमें पनीर ऐड कीजिए और पनीर डालने के बाद हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और मिक्स करते हुए इसे एक से आधा मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दूध। तो मैंने यहाँ पे आधा गिलास के करीब दूध ले लिया है। इसमें आप दूध ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और जो हमारा सब्जी है ना, जैसे हम सब्जी इस तरीके के बनाते हैं, भुजी बनाते हैं, तो क्या होता है ना, एक उसमें से पानी निकलने लगता है। जैसे हम प्लेट में डालेंगे साइड में पानी दिखेगा। तो यहाँ पर पानी नहीं डाल के आप दूध डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा, खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वाद आएगा। और यहाँ पर मैंने आधा गिलास ही दूध लिया है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो दूध की क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा। अब इसे हमें ढक के पकाना है पाँच से सात मिनट के लिए, ताकि सारी चीज़ें एक साथ मिक्स हो जाए, सब चीज़ों का फ्लेवर आए जब हम खाएँ तो। पाँच से सात मिनट बाद देखिए सब्ज़ी हमारी अच्छे से तैयार हो गई है और देखिए इसके ऊपर तेल भी आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको टमाटर के बाइट्स चाहिए, थोड़े-थोड़े मतलब छोटे-छोटे बाइट्स होने चाहिए, तो आप ऊपर से टमाटर काट के भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सब्ज़ी हमारी हो गई है तैयार। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम हरा धनिया डाल देंगे और ये सब्ज़ी को गर्मा गर्म सर्व कीजिए पराठा, पूरी, नान के।
और इसमें जो हमने सब्जियाँ डाली है ना, अगर आपके पास ढेर सारा पनीर है तो सब्जी को स्किप कर दीजिए, और थोड़ा पनीर है तो सब्जियाँ ज़रूर डालिएगा, इससे पनीर का पनीर टेस्ट आएगा, बच्चों के पेट में सब्जियाँ भी चली जाएगी। तो इस तरीके से पाँच से सात मिनट के अंदर ये सब्जी बन के तैयार हो जाएगी। एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए ये कितना गाढ़ा बना है, आप इसमें पानी डालेंगे ना तो ये वाला टेक्सचर आपको नहीं मिलेगा। देखिए कहीं से भी आपको दिख रहा है, ये ना ज़्यादा गीला है ना सूखा है, परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। पसंद है तो लाइक शेयर, पेज को फॉलो ज़रूर।